नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. Bihar Police कर्मियों को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर एक दो नहीं बल्कि पूरे 800 पुलिसकर्मियों की जो तैनाती है, जो उनकी जगह है, उसमें तबादला किया गया है। जी हाँ, दरअसल ये Bihar Police कर्मी जो काफ़ी दिनों से एक जगह पर पोस्टेड थे, तो उनके जो पोस्टिंग के जगह थे उनमें चेंजेस किए गए हैं। क्या है पूरी खबर Bihar Police से जुड़ी, हम आपको बताते हैं। patna जिले में करीब 800 पुलिसकर्मियों को इधर से उधर कर दिया गया है। इसमें अधिकांश पुलिसकर्मी ग्रामीण इलाकों के थाने में रिजर्व गार्ड के रूप में तैनात थे। patna जिले में कानून व्यवस्था को नियंत्रित करने के लिए पुलिस मुख्यालय ने पुराने पुलिसकर्मियों को नई जगह तैनात करने का निर्णय लिया है। राजधानी patna के विभिन्न इकाइयों और जिलों बल के तैनात 800 से अधिक पुलिसकर्मियों के रेंज से बाहर कर दिया गया है। पुलिस मुख्यालय के इस आदेश से स्थान <coughs> पुलिस मुख्यालय के इस आदेश से स्थानांतरित अधिकांश पुलिसकर्मी वह हैं जो 10 या उनसे अधिक साल से patna में ही तैनात हैं। डीजीपी को ऐसे पुलिसकर्मियों की सूची मिली थी जिसमें एक ही थाने में सालों से जमे पुलिसकर्मियों की माफियाओं से गठजोड़ था। ऐसे पुलिसकर्मियों की गतिविधियों पर नजर रखी जा रही थी। माना जा रहा था कि इस एक साथ इतने बड़ी संख्या में पुलिस बल patna जिले के करीब 800 पुलिसकर्मियों को इधर से उधर कर दिया गया है। इसमें से अधिकांश पुलिसकर्मी ग्रामीण इलाकों के थाने में रिजर्व गार्ड के रूप में तैनात थे। इन सभी को वीआईपी की सुरक्षा, महत्वपूर्ण भवनों की सुरक्षा और शहरी थानों में रिजर्व गार्ड के रूप में तैनाती दी गई थी। ये पुलिसकर्मी ग्रामीण इलाकों में तैनात थे और 180 दिनों की अवधि पूर्ण होने के बाद शहरी थानों में लाए गए हैं। खास बात तो ये है कि इसमें भी अधिकांश पुलिसकर्मी की ड्यूटी संबंधित थाने की टीओपी पर लगाई गई थी। टीओपी पर पुलिस बल की कमी काफी दिनों से महसूस की जा रही थी। इस संबंध में पुलिस और उप महानिरीक्षक सह एसएसपी डॉक्टर manvjeet singh dhillon ने पत्र जारी किया और जल्द से जल्द नए पदस्थाप स्थल पर ज्वाइन करने का निर्देश दिया है। तो patna में हो रहे जो आपराधिक कांड है, खास करके ऐसे पुलिसकर्मी जो अपराधों का साथ देते हैं, Bihar Police कर्मियों की जो है वो तबादला की जा रही है और ये तबादला दरअसल आठ पुलिस 800 पुलिसकर्मियों की की जा रही है। वो ऐसे पुलिसकर्मी हैं जो पहले से कई सालों से यहाँ तैनात थे, खास करके ग्रामीण इलाकों में जिन्हें गार्ड के रूप में रखा गया था, जिन्हें बैंक की गार्ड के रूप में रखा गया था, उन सभी को तबादला कर दिया गया। और तबादला करने का जो मुख्य कारण बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि इस पर जो अधिकारी हैं उनकी नज़र थी, खास करके पुलिसकर्मी का तबादला करने का मेन जो कारण है वो ये भी बताया जा रहा है कि इसमें पुलिस कर्मी की तबादला के बाद और भी ज़्यादा इसमें अच्छे तरीके से निरीक्षण किया जाएगा, इसके कारण ये तबादला किया जा रहा है। और भी न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहें News4Nation. धन्यवाद।